स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube चैनल एसएससी ज्ञान सागर में। दोस्तों, चीन के वुहान शहर से शुरू हुआ कोरोना वायरस का संक्रमण दुनिया भर में फैलने के बाद अब सेंटर फॉर डिजिटल कंट्रोल एंड प्रिवेंशन अर्थात CDC ने एक और नए वायरस की पुष्टि कर फिर से दुनिया की चिंता बढ़ा दी है। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है, covid 19 जिसने पूरी दुनिया में हलचल मचा रखी है, इसके बाद एक और नए वायरस का नाम आ रहा है, वो है हंता वायरस। इस वायरस से चीन के यूनान प्रांत में एक व्यक्ति की मौत भी हो गई है। तो दोस्तों, बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन है ये सभी देशों के लिए। अब आती है बात, हंता वायरस है क्या, आखिर क्या है ये हंता वायरस। हंता वायरस रोडेंट नाम के एक चूहे की प्रजाति में पाया जाता है। यह वायरस इस चूहे के शरीर में होता है। इससे चूहे को तो कोई बीमारी नहीं होती, लेकिन इंसानों के लिए यह बहुत ही खतरनाक वायरस है। एक एक करके सभी वायरस अब सामने आते जा रहे हैं। अब आती है बात, हंता वायरस का संक्रमण हवा या सांस के जरिए नहीं फैलता है। दोस्तों, इसमें इतना panic होने की बात नहीं है। यह वायरस संक्रमण या सांस के जरिए नहीं फैलता, अर्थात एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को संक्रमण नहीं होता है। यदि इंसान चूहे के संपर्क में आता है तो ही उसे हंता वायरस के संक्रमण का खतरा होता है। अब आती है बात चूहे के लार, थूक, मल या मूत्र के संपर्क में आने से और इन्हीं हाथों से आंख, कान या मुंह वगैरह छूने से इसका संक्रमण हो सकता है। तो दोस्तों, चूहों से दूर रहना पड़ेगा इसके लिए। हंता वायरस के लक्षण क्या है? इसके लक्षण भी कोरोना वायरस से मिलते जुलते हैं। हंता वायरस के लक्षण भी कोरोना वायरस से मिलते जुलते हैं। इसमें सांस लेने में तकलीफ हो सकती है, इससे फेफड़ों में पानी जमा हो सकता है। इस वायरस के संक्रमित को बुखार 101 डिग्री से ऊपर भी हो सकता है। सिर में दर्द और शरीर में दर्द हो सकता है। उल्टी, वोमिटिंग, पेट में दर्द की समस्या हो सकती है। तो वही सेम लक्षण है जैसे कि कोरोना वायरस के लक्षण हैं। हंता वायरस से बचाव और इलाज क्या है? दोस्तों, इससे बचाव का फिलहाल यही एक इलाज है कि आप चूहों से एक उचित दूरी बना कर रखें, घर में चूहे नहीं होने चाहिए। हंता वायरस से व्यक्ति की मौत की जानकारी चीन के सरकारी समाचार पत्र ग्लोबल टाइम्स द्वारा दी गई। इसके बाद यह चर्चा का विषय बन गया कि क्या हंता वायरस भी कोरोना वायरस की तरह खतरनाक है। तो दोस्तों, इससे संक्रमित हो जाने पर लोगों की मौत का आंकड़ा अड़तीस फीसदी है। सौ में से अड़तीस लोग इसमें मौत का आंकड़ा है, जो कि ये भी बहुत ही खतरनाक बीमारी है। भारत में कितना खतरा है? तो CDC की रिपोर्ट के मुताबिक ये वायरस अभी तक सिर्फ चीन और अर्जेंटीना में ही पाया गया है। तो भारत के लिए यह एक राहत बड़ी खबर है, लेकिन इसको हम हल्के में नहीं ले सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Please stay home, stay safe. Thank you.